Hello friends, आज की रेसिपी झटपट बनने वाली है। मुश्किल से मुश्किल 10 मिनट में ये आसानी से बन जाती है और इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब रहता है। खाने वाले खाते रह जाएंगे, ना नहीं करेंगे। तो फिर चलिए बनाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज इस रेसिपी को हम बनाएंगे कच्चे आलू से। उसके लिए एक मीडियम साइज़ का कच्चा आलू लेना है, जिसको हमने बड़े-बड़े पीसेस में कट किया है। साथ में ही एक कटा हुआ प्याज लेंगे। अब इसमें हमें डाल देना है थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया से टेस्ट तो आता ही है, साथ में ही कलर भी आता है। साथ में दो कली लहसुन का, एक हरी मिर्ची। अब इसमें थोड़ा सा ज़रूरत पड़े तो पानी डाल के आप पीस सकते हैं या फिर इसी तरह से। अब ये आलू पीस चुका है। पीसने के बाद आप देख सकते हैं धनिया पत्ती के कारण बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब इस आलू को हम एक मिक्सिंग बॉल में निकाल लेंगे। आप चाहें तो धनिया पत्ती काट के भी डाल सकते हैं, काटने से इतना ग्रीन कलर नहीं आता है। अब इस पिसा हुआ आलू को घोलना है पानी डाल के। उसके लिए डेढ़ कप पानी लेंगे। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच कच्चा जीरा। कच्चा जीरा से टेस्ट आता है और फ्लेवर दोनों आता है। नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार, साथ में आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च या फिर चिली फ्लेक्स। अब इसमें हमें डालना है एक कप चावल का आटा। एक कप चावल आटे में डेढ़ कप पानी डालना है। आप चावल आटे की जगह सूजी भी डाल सकते हैं। बस अब चावल आटे को इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। इस घोल को बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है और काफ़ी गाढ़ा भी नहीं रखना है, मीडियम रखना है। यदि आप पतला कर देंगे तो जैसे ही कढ़ाई में डालेंगे तो बहुत देर लगेगा इसे पकाने में। बस ये अच्छी तरह से घुल चुका है पूरा। आप देख सकते हैं हमने ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखा है और पतला भी नहीं। अब इस घोल को हमें पकाना है। उसके लिए एक कढ़ाई लेंगे और ठंडा ही कढ़ाई में घोल को डाल देंगे। जैसे जैसे ये घोल गर्म होगा वैसे ही ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। तो स्टार्टिंग में आप नहीं भी चलाएंगे तो चलेगा, लेकिन जैसे ही गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा तो रेगुलर आपको चलाते ही रहना पड़ेगा। अभी हल्का हल्का गाढ़ा होना शुरू हो गया है तो बस इस तरह से चलाते रहना है। जैसे हम लोग गर्म पानी में चावल आटा कैसे सानते हैं, बस वैसे ही करना है सेम प्रोसेस से। बस अब इसी तरह से हमें चलाते हुए मिक्स करना है और पकाते रहना है। मुश्किल से मुश्किल पाँच से छः मिनट लगता है पकने में। स्टार्टिंग में जब आप इसे पकाएंगे तो कढ़ाई में चिपकेगा, लेकिन जैसे ही पूरा पक जाएगा ये तो कढ़ाई पूरा छोड़ देगा, इसका ये पहचान है। तो आप देख सकते हैं अभी कढ़ाई में किनारे किनारे चिपका हुआ है, लेकिन यह थोड़ी देर बाद पूरी अच्छी तरह से निकल जाएगा। अब ये चावल का आटा पूरी अच्छी तरह से पक चुका है। पकने के बाद आप देख सकते हैं, हमने कहा था ना कि कढ़ाई को छोड़ देगा, बस वैसे ही आप देख सकते हैं पूरा चिकना हो गया है कढ़ाई। अभी पक भी गया है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। ऑफ करके ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। अब ये चावल आटे का मिश्रण ठंडा हो गया है। अब इसे एक बाउल में निकाल लेना है।
अब इसके ऊपर हल्का सा एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल डाल के अच्छी तरह से हाथ से मसलेंगे, मैश करेंगे। तेल डालने से हाथ में चिपकता नहीं है। बस जैसे हम लोग आटा गूंथते हैं बस वैसे ही चिकना करना है। अच्छी तरह से मसल मसल के मिक्स करना है। अब ये चावल आटे का डोल लग गया, एकदम स्मूथ है। आप देख सकते हैं एकदम चिकना, जैसे ही आप एक उंगली डालेंगे वैसे ही एकदम अंदर तक चला जाएगा। अब हाथ में थोड़ा सा तेल लेना है। तेल लगाने से हाथ चिकना हो जाता है। चिकना होने के कारण ये हाथ में चिपकेगा नहीं। बस छोटे साइज़ का लोई लेना है। लोई को इस तरह से बस प्रेस कर देना है। एक इस तरह से बना सकते हैं या फिर आप बस अंगूठा का शेप इस तरह से लगा दें, पेड़े के शेप में भी बना सकते हैं। दूसरा मैं बताती हूँ, एक चम्मच में थोड़ा सा मिश्रण को लें, कोई सा भी चम्मच ले सकते हैं। मिश्रण को डाल के बस इस तरह से प्रेस कर दें। प्रेस करने से बस एक साइज़ का बन के रेडी हो जाता है। बनाना तो काफ़ी इजी है और जल्दी बन जाता है और साथ साथ एक साइज़ का सुंदर सुंदर बन के रेडी होता है। तो बाकी का भी हम इसी तरह से बना के रेडी कर लेंगे। अब ये सारे बन के रेडी हो गए एक साइज़ के। अब इसे हमें फ्राई करना है। तलने के लिए कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। जब तेल पूरी अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो बस एक एक पीस करके डाल देना है। उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है और मीडियम फ्लेम में ही इसे तलना है। ये चावल आटा रहने के कारण तेल तो बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है और साथ में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी बनता है। जब एक एक साइड सीख जाएगा तो बस इस तरह से पलट लेना है। पलट के दोनों साइड से एकदम सुनहरा होने तक तलना है। अब अच्छी तरह से सुनहरा कलर का हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और बाकी का भी हम सेम प्रोसेस से इसी तरह से तल के रख लेंगे। अब ये सारा चावल आटे का नाश्ता बन के रेडी हो गया है। कोई कह नहीं सकता है कि ये चावल आटे से बना हुआ इतना ज़्यादा टेस्टी और ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनता है और तेल तो बिल्कुल भी नहीं सोखता है। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।